Hello guys, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। तो आज मैं बहुत सारे जैसे फ्रॉड मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है उसके आधार पर आप लोग को शेयर करना चाह रही हूँ कि आप लोग सचेत रहें, जागरूक रहें और किसी भी गलत चीज़ों में ना फंसे। एक्चुअली मैं जो एक्सपीरियंस शेयर करने जा रही हूँ उसके बारे में छोटा सा इंट्रोडक्शन पहले दे दे रही हूँ। तो मैं जहाँ काम कर रही थी सिर्फ दो महीने के लिए मैंने काम किया और वहाँ मैंने बहुत कुछ फ्रॉड होते देखा, तो मुझे ये चीज़ अच्छा नहीं लगा। किसी के साथ कुछ गलत हो मैं भी नहीं चाहती हूँ, तो इसलिए मैं ये वीडियो बनाने का मेन पर्पस मेरा ये है। तो मैं काम की थी सिर्फ दो महीने के लिए, आईएफबी के सर्विस सेंटर में काम की थी और वहाँ कस्टमर के साथ बहुत गलत किया जाता था। मतलब जो रिपेयर करने के लिए सर्विस सेंटर है तो ऑब्वियसली जाहिर सी बात है कि आदमी रिपेयरमेंट के लिए आएंगे, है ना, कोई भी रिपेयर करने के लिए। तो वो आईएफबी का सर्विस सेंटर था, वहाँ वॉशिंग मशीन, माइक्रोवेव और एसी ये सब का रिपेयर करने का काम होता था। तो वहाँ पर क्या हुआ ना कि वहाँ के जो ऑनर्स थे, मैं और जगह के तो एक्सपीरियंस शेयर नहीं कर रही हूँ और या और जगह के बारे में अच्छा बुरा मैं नहीं बता सकती हूँ क्योंकि मैं कुछ जानती ही नहीं हूँ ना, जिसके बारे में जानती नहीं हूँ उसके बारे में अच्छा या बुरा दोनों बोलना बेवकूफ़ी होगी। तो मेरे पास जो अनुभव है उसके आधार पर मुझे जो सही आ, मैंने इन्फॉर्मेशन जो अपने आँखों से देखा उसके आधार पर आप लोग को व्यक्त कर रही हूँ और बता रही हूँ। तो उसमें क्या था कि वहाँ के जो ऑनर थे और वो लोग बहुत ज़्यादा फ्रॉड करते थे आईएफबी सर्विस सेंटर में। वहाँ क्या करते थे ना कि मान लीजिए आईएफबी का वो सर्विस सेंटर जिसमें मैं काम करी, तो मान लीजिए आईएफबी का वॉशिंग मशीन ख़राब हो गया, हाँ, तो उसको रिपेयरमेंट के लिए जब कस्टमर्स, चूँकि मैं एक टेलीकॉलर थी, वहाँ पर कम्युनिकेट करती थी कस्टमर्स को, कम्युनि इंफॉर्मेशन जो भी ऑनर बोलते थे उसके आधार पर मैं इंफॉर्मेशन उनको बताती थी, तो मुझे बहुत सारा चीज़ का वहाँ का नॉलेज हो गया। तो क्या हुआ ना कि वहाँ के जो ऑनर थे वो क्या करते थे ना, जैसे कोई मशीन ख़राब है, वॉशिंग मशीन, तो उसका स्पेशली आउट ऑफ वारंटी में जो वॉशिंग मशीन रहती थी उसमें फ्रॉड करते थे, क्योंकि इन वारंटी में तो ऑब्वियसली कंपनी पे करती है, वारंटी पीरियड में रहता है कोई भी सामान, है ना, कुछ भी ख़राब होता है तो। लेकिन आउट ऑफ वारंटी में जैसे क्या होता है कि ऑब्वियस सी बात है, आप लोगों को भी पता होगा कि वारंटी पीरियड ख़त्म हो गया तो वो तो खुद ही पैसा दे के उसके लिए बनवाना पड़ता है। तो वॉशिंग मशीन में क्या हुआ ना कि एक कस्टमर्स लोग वो क्या करते थे कि जैसे कोई वॉशिंग मशीन ख़राब हो गया तो उसका बहुत सारा इंटरनल पार्ट्स होता है, ड्रेन मोटर होता है, ड्रम होता है, तो एक का जो प्राइस है सपोज़ तीन हज़ार चार हज़ार तक में बन जाएगा, तो वो लोग क्या करते थे ना कि उसका डबल लेते थे। जो भी एम आर पी है उसका डबल लेते थे। जितना लेना चाहिए उसका तीन, जहाँ तीन लेना रहता था ना मान लीजिए, तो वहाँ छः लेते थे, छः हज़ार। ऐसे करके फ्रॉड होता था। मैंने देखा, मुझे तो बहुत बुरा लगता था, किसी के साथ भी भगवान करे कुछ बुरा ना हो, आ, तो मुझे बहुत ज़्यादा गलत लगता था, बुरा लगता था। तो और एक आ, मैंने बहुत सारा फ्रॉड काम होते देखा, जैसे कस्टमर्स को वो बोलते थे ना कि एक सप्ताह के अंदर बना के दे देंगे आपका सामान, तो वो एक सप्ताह की जगह पंद्रह दिन लगाते थे, बोलते थे। और फिर कस्टमर्स कॉल करते थे मुझे, तो, तो मुझे जो कम्युनिकेट करने के लिए कहा जाता ना, हाँ बन रहा बन रहा है। और एक्चुअल में होता क्या था कि वो देखते तक नहीं थे मशीन को, ऐसे दुकान में आके पड़ा रहता था। पर एक सप्ताह से पंद्रह दिन, पंद्रह दिन से एक महीना, एक महीने से दो महीना हो जाता। कस्टमर काफ़ी फ्रस्ट्रेट होते थे। मुझे उनके लिए बहुत ज़्यादा, दिल से बोल रही हूँ, बहुत ज़्यादा बुरा लगता था कस्टमर्स के लिए। तो फिर क्या होता था ना कि फिर वैसे डिले करेंगे, उसके बाद जो कस्टमर रूडली बात कर दिया थोड़ा सा, ऑब्वियस सी बात है, ह्यूमन नेचर है कि अगर बोल के आप वो काम नहीं कर रहे हो, टाइम आप झूठ बोल रहे हो कस्टमर से, तो किसी का भी ह्यूमन नेचर है कि थोड़ा सा फ्रस्ट्रेट होगा, थोड़ा सा रूडली बात करेगा ही। तो वहाँ भी वैसे बात करते थे। जब वैसा बात कर देते थे ना, तो उन लोग के मन में और रिवेंज वाला भावना आ जाता है, हमसे कैसे से रूड होके बात कर सकता है कोई। और फिर इस पर्पज़ से वो क्या करते थे, हाँ, तो उन लोग के मन में मतलब एक ईगो प्रॉब्लम आ जाता था कि हमसे कोई मतलब कैसे रूड वॉइस में बात कर सकते है, राइट। तो वो लोग ना आ, क्या करते थे अपने रिवेंज लेने के लिए, मैं बताती हूँ, बोल वो लोग जैसे सामान जैसे बना भी दिए ना, तो ऐसा कुछ डैमेज करके ही दे देंगे कि दो तीन महीने के बाद ना वो वॉशिंग मशीन फिर ख़राब हो जाएगा। वो लोग मतलब खुद इंटरनल उन लोग को थोड़ा उस उस फील्ड में वो लोग एक्सपर्ट थे, तो ऑब्वियसली उन लोग को पता था कि कैसे क्या करना है। तो जो सामान वो बना के देते थे ना, उसको ख़राब करके और दे देते थे कि दो तीन महीने के बाद फिर कस्टमर को दौड़ना पड़े सर्विस सेंटर में। और इस तरह से कस्टमर को बहुत ज़्यादा परेशान किया जाता था, आ, उनसे रिवेंज लिया जाता था, उससे अधिक पैसा लिया जाता था। तो जो जायज़ मुआवजा है उसके आधार पर नहीं लिया जाता था। और जो लोग <laughs> और एक था कि वहाँ मतलब जो सीधे साधे भोले टाइप के लगते थे ना, वो लोग से तो और ज़्यादा पैसा लिया जाता था उन लोग को, और मतलब गलत इन्फॉर्मेशन दे करके और ज़्यादा। और जो थोड़े चालाक टाइप के रहते थे तो उन लोगों को भी पता रहता था, वो लोग मतलब आदमी <laughs> देख के काम करते थे। और वो लोग इसके अलावा जो सामान ख़राब नहीं भी है, जैसे अधिक पैसा कमाने के लिए, क्योंकि अगर कोई मान लीजिए एक ही कोई पार्ट्स इंटरनल पार्ट्स ख़राब है, तो वो लोग ज़्यादा पैसा कमाने के लिए क्या करते थे ना कि तीन चार ये भी ख़राब है वो भी ख़राब है बोल के, मतलब तीन हज़ार में जहाँ खर्चा लग लगेगा ना, वहाँ वो लोग आठ से दस हज़ार तक का खर्चा लगवा देंगे।
तो मेरा यह वीडियो बनाने का यही मुख्य उद्देश्य ये है कि आप जागरूक रहें। अगर आप वॉशिंग मशीन वगैरह बनने के लिए देते हैं तो उसका जो एग्जैक्ट प्राइस है है ना, या जो भी इंटरनल पार्ट्स उसमें रिक्वायर्ड है उसके बारे में आप एग्जैक्ट जो प्राइस है वो आईबी वेबसाइट या फिर जो भी ऑफिशियल वेबसाइट है उससे रिलेवेंट जो भी ऑफिशियल वेबसाइट है उसे सही से इंफॉर्मेशन ले करके कीजिए। और फ्रॉड ना हो इसके लिए और क्या ही किया जा सकता है। अगर आप दे दीजिएगा उसके बाद आपको वहाँ पर जब कस्टमर्स, और एक चीज़ है कि जब कस्टमर्स, ऑब्वियस सी बात है कि अगर कस्टमर को एक महीना बोल के दो महीना लगाया गया तो वो सर्विस सेंटर लड़ने के लिए भी आते थे। तो ऑनर थे वो बहुत चालाक थे, वो बोलते थे कि नहीं मैं तो ऑनर नहीं हूँ, तो मैं नहीं जानता हूँ, मैं मैनेजर हूँ। इस तरह से मैनेजर बन के ही बात करते थे ताकि कस्टमर जो है फ्रस्ट्रेशन उसके ऊपर ना निकाल पाए, क्योंकि ऑनर बताएगा तो सामान्य से बात है कोई भी सोचेगा ना कि सारा इसी के हिसाब से काम चल रहा है तो यही मतलब गलत कर रहा है। तो इस तरह से वो लोग फ्रॉड करते थे। तो ऐसा किसी के साथ नहीं होना चाहिए, ना ही करना चाहिए किसी के साथ। तो उम्मीद करते हैं गाइज़ आप लोग को हमारा वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक share और subscribe करें। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।